मैं आप लोग को एक ऐसे स्टूडेंट से मिलाने जा रहा हूँ जो अभी अभी ट्रेनिंग से आए हैं एयरफोर्स में। एयरफोर्स से अभी अभी ट्रेनिंग से आए हैं Mr saurav kumar। ये अपने बारे में कुछ बताएंगे और यहाँ की जर्नी और अपनी जर्नी कुछ। Please welcome to Mr saurav Kumar। बताइए। पहला
सबसे पहले तो thank you sir यहाँ बुलाने के लिए। और मैं सर का बहुत बड़ा स्टूडेंट भी हूँ क्योंकि मैं 2019 में से में ट्वेल्थ पास आउट किया था यहाँ से और आगे की जर्नी मैं कंटिन्यू करते रहा फौज में ही। पहले मैंने एनडीए क्रैक किया दो बार, दो बार एसएसबी भी मैंने गया, लेकिन मैं एक बार स्क्रीन आउट एक बार कॉन्फ्रेंस आउट हूँ। फिर मैंने जेईई मेंस भी क्वालिफाई किया सर के साथ ही। और, और अब मैं एयरफोर्स में हूँ। मैंने एक बार पहले भी एयरफोर्स निकाला लेकिन मेरा मेडिकल नहीं क्लियर हुआ था, लेकिन इस बार मैं अग्नि अग्निपथ स्कीम के ज़रिए मैं आज एक इंडियन एयरफोर्स में एक सोल्जर हूँ। सबसे पहले मैं सर को thank you इसलिए भी बोलना चाहता हूँ क्योंकि इनके ही वजह से मैं आज जो कुछ भी हूँ वो हूँ। और मैं सबसे यही कहना चाहता हूँ कि एक तो होते हैं माता पिता और फिर दूसरे गुरु ही होते हैं जो आपके मार्गदर्शक होते हैं, आपको एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाते हैं। और साथ ही साथ बात रहती है पढ़ाई की, तो आप जितना भी पढ़ो उतना कम होता है। मैं सर के साथ रात रात भर भी पढ़ा हूँ, पूरे दिन पढ़ता था और मैं आज जो कुछ भी हूँ सर के वजह से ही हूँ। माता पिता तो होते ही हैं लेकिन हमारे गुरु भी बहुत हमारे पीछे उनका भी योगदान होता है। मैं yes sir,
Mr saurav, PATH ACHIEVER में कोर्स अच्छा से ख़त्म होता है मैथ्स का?
बिल्कुल सर। PATH ACHIEVER में एक तो ये है सबसे पहली बात कि आप R S Agarwal, R S Agarwal, R D Sharma सभी बुक से पढ़ाते हैं, लेकिन जो वैलिड बुक होता है आर डी शर्मा, उससे पढ़ना सबसे ज़्यादा जरूर होत-, ज़रूरी होता है हर बच्चों के लिए, क्योंकि आर डी शर्मा एक कंप्लीट कोर्स बुक है। अगर आप उसे कर लेते हैं तो आप चाहे एनडीए का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, जेईई मेंस का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, चाहे आप आगे फौज में एग्ज़ाम देना चाहते हैं, किसी भी एग्ज़ाम को आप ईजिली क्रैक कर सकते हैं। और बात रही यहाँ ख़त्म होने की, तो मैं तो यहाँ एक नहीं दो दो बार आर डी शर्मा कंप्लीट किया हूँ सर के साथ भी रह कर। और सारे बच्चे अगर आप पढ़ना चाहते हो तो सर बहुत ज़्यादा सपोर्टिव हैं, सर बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं।
क्या आप जितना मैथ्स पढ़े हैं बोर्ड में और कंपटीशन में आया?
बिल्कुल आया सर, मैं जेईई मेंस भी आपके साथ साथ ही रहकर कंप्लीट किया हूँ। तो अगर जेईई मेंस कंप्लीट कर रहा हूँ इसका मतलब है कि मेरे पास एक आर डी शर्मा था और आप थे बताने के लिए, क्योंकि नवादा जैसे छोटे शहर में 2020 में जेईई मेंस क्रैक करवाना और किसी के बात बस की बात नहीं थी, कोई नहीं पढ़ाता था, मुझे भी पता है और जो यहाँ से पढ़े हैं उन्हें भी पता है कि कोई नहीं करवाने वाला था। सर सिर्फ और सिर्फ सर ही थे जो आर डी शर्मा पढ़ाते थे और उन्होंने ही क्लियर करवाया।
सर डिफेंस में जाने की वजह आपका जेई मेंस भी मिल क्रैक हुआ, आपका एनआईटी भी भोपाल मिला था, लेकिन डिफेंस में जाने की वजह।
सर सर एक तो बचपन से शौक था डिफेंस में जाने का। मेरा कोई डिफेंस बैकग्राउंड है नहीं, लेकिन फिर भी डिफेंस में बचपन से शौक था जाने का। पहले मेरा शौक था एनडीए में जाने का, लेकिन मैं वहाँ क्लियर नहीं कर पाया। किसी कारण बस एक तो लॉकडाउन भी था, जिसके कारण मैं क्लियर नहीं कर पाया। ऊपर से लोगों के प्रेशर भी थे कि बहुत ज़्यादा मुझे टाइम भी नहीं मिलता था, मुझे अपने बिज़नेस भी संभालने पड़ते थे। कारण ये बहुत सारी चीज़ें थी, लेकिन मैं और मेरा जो रुझान था जॉब के प्रति एयरफोर्स में या फिर डिफेंस में, वो कभी कम नहीं हुआ सर। और इसके लिए मैं हमेशा अपने डिफेंस को ही चुना हूँ। मैं ये भी है कि मैं इससे भी आगे जा सकता हूँ और मैं अभी तक कोशिश कर रहा हूँ और आगे भी कोशिश करता रहूँगा कि मैं इससे ऑफिसर बनूँ और सर को और भी ज़्यादा गौरवान्वित करूँ।
थैंक यू आप बताइए, आपके दोस्त लोग भी थे, उनके बारे में कुछ बताइए।
बिल्कुल सर, मेरे दोस्त भी थे और जब मैं, मेरे साथ ही मेरे कलीग्स भी थे, मेरे जो दोस्त मेरे साथ पढ़ते थे, दो दोस्त थे जिनका भी एयरफोर्स में हो गया था, हम तीन साथ में ही पढ़ते थे सर के पास और जिनमें से दो का हो गया था, मेरा रुक गया था, मेडिकल मेरा क्लियर नहीं हो पाया था। आज वो दोनों भी हैं और मैं भी हूँ। आज हम तीनों जो हैं इंडियन एयरफोर्स को सर्व कर रहे हैं।
थैंक यू वेरी मच आप लोग भी, आप कुछ बताना चाहते हैं स्टूडेंट को यहाँ?
सर यही बताना चाहूँगा कि अपनी मेहनत और लगन पे भरोसा रखो, लक कहीं कहीं पे साथ देगा, ज़रूर देगा, लेकिन अपना मेहनत और अपनी लगन, सर का भरोसा कभी मत तोड़ो। सर जितना बोलते हैं पढ़ने के लिए उससे ज़्यादा ही पढ़ो, कम मत पढ़ो। जो भी दिक्कत होता है, जो भी परेशानी होता है सवाल पूछने में, अपने से भी पढ़ो। जितना सर पढ़ाते हैं इनफ होता है, लेकिन खुद से मेहनत ज़रूर करते रहो। एक बार नहीं, एक सवाल को दो दो बार, तीन तीन बार बनाओ। दिक्कत होता है बार बार सर से पूछो, वो बताएंगे, बिल्कुल बताते थे और अभी भी बताते हैं और आगे भी बताएंगे वो। Thank you sir.
Thank you very much mister.